नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
तो आइए अब हम कुछ और प्रश्न यहाँ पे हल कर लें, जो कि थोड़े से और कठिन हैं, या फिर हम कहें कि जो भी हमने प्रश्न देखे थे चाल पर आधारित, उससे थोड़ा सा और जटिल है। तो प्रश्न है यहाँ पे कि उषा 90 मीटर लंबे तालाब में तैरती है। वह एक सिरे से दूसरे सिरे तक सरल रेखीय पथ पर जाती है तथा वापस आती है। इस दौरान वह कुल 180 मीटर की दूरी एक मिनट में तय करती है। उषा की औसत चाल और औसत वेग को ज्ञात कीजिए। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। पहले प्रश्न में दो बिंदु यहाँ पे लिख लेते हैं कि हमें क्या ज्ञात करना है और उन दोनों बातों को जिन्हें हमें ज्ञात करना है उसके सूत्र क्या हैं। तो पहली बात हमें ज्ञात करनी है कि औसत चाल क्या है, दूसरी बात हमें ज्ञात करनी है कि औसत वेग क्या है। तो हम प्रश्न को देखते हुए उस पे जो हमें अंक मिलने हैं उस पे चरण पद चरण चलते चलेंगे कि सबसे पहले हम अपना एक एक अंक पूरा कर लें, इसके सही सूत्र लिख के। सो औसत चाल का जो सही सूत्र है वो ये कि कुल दूरी की दर कितनी है, यानी कि कुल दूरी बटे कुल समय कितना लगा। अगर हम इन दोनों का भागफल निकालेंगे तो हमें औसत चाल मिल जाएगी। और अगर आप औसत वेग की बात कर रहे हैं तो आप औसत निकाल लीजिए इसकी प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग की औसत। तो इन दोनों की अगर हम औसत निकालेंगे तो हमें औसत वेग मिल जाएगा, और अगर कुल दूरी बट के कुल समय करेंगे तो हमें औसत चाल मिल जाएगी। अब एक बार देखते हैं कि प्रश्न क्या कह रहा है कि उषा एक 90 मीटर लंबे तालाब में तैरती है। तो उषा जो कि यहाँ पे तैर रही है, वो तैर करके 90 मीटर लंबे तालाब में दूसरी ओर पहुंचेगी। यानी कि जो दूरी यहाँ से लेकर के यहाँ तक की है, वो कितनी है? 90 मीटर है। ठीक है, ये जो दूरी है, ये हमें कितनी बता दी गई कि ये 90 मीटर है। और बताया गया कि ये लौट करके भी आ जाती है तो तब तक जो दूरी तय की गई वो कितनी है? वो 90 एक तरफ़ जाने की और 90 एक तरफ़ वापस आने की। तो कुल दूरी अगर हम तय करें और मापन करें तो कितनी हो गई? 90 पहले इस दिशा में और फिर 90 बाकी उल्टी दिशा में। मगर क्योंकि हम दूरी की बात कर रहे हैं तो कोई भी अंतर नहीं है दिशा का, कुल दूरी 90 प्लस 90 जो कि हो गई 180 और बटे कुल समय। तो कुल समय यहाँ पे एक मिनट दिया गया है और एक मिनट का आशय हुआ कि 60 सेकेंड यानी कि 180 बटे साठ यानी कि तीन मीटर प्रति सेकेंड। तो 90 धन 90 करने पे कुल दूरी आ गई और जब हमें एक मिनट कुल समय दिया गया था उसको हमने सेकंड में परिवर्तित कर लिया। अब अगर हम प्रारंभिक वेग की बात करें तो प्रारंभिक वेग में आप क्या देख रहे थे कि जो उषा की दिशा थी वो ये थी, जिस दिशा में वो आरंभ किया उसने जब स्विमिंग करना, और वो जब दूसरी तरफ़ पूरा स्विम करके आ चुकी थी तब उसकी दिशा ये थी। तो आप यहाँ से क्या देखते हैं कि प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग के बीच की जो साइन है, यानी कि जो दिशा है वो विपरीत है, पहली बात तो ये। और प्रारंभिक वेग इसका कितना होगा? तो प्रारंभिक वेग यानी कि जाते समय वेग हो गया इस दिशा में, यानी कि इस दिशा में, यानी कि इस दिशा में नब्बे, और जितना भी उसको समय लगा। और आते समय उसका वेग कितना हो गया? फिर से नब्बे विपरीत दिशा में, और जितना भी उसको समय लगा। और ये समय जो है वो हमें कितना दिया गया है? वो एक मिनट दिया गया है T1 और T2 का जो कुल मान है। आइए देखें कि हम इसे कैसे हल करेंगे। अब चूँकि आप देख रहे हैं कि इसको अगर आप हल करने का प्रयास करेंगे तो आपके पास जो T1 और T2 का मान, यानी कि इस तरफ़ जाने वाला समय और वापस आने वाला समय अलग-अलग नहीं दिया है, इसलिए इस तरीके से अगर आप हल करेंगे तो आप उत्तर पे नहीं पहुँच पाएँगे। हालाँकि इस पूरी क्रिया में कोई भी गलती नहीं है, प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग निकाल के आप उसकी औसत निकाल रहे हैं, तो गलती नहीं है, परंतु आप उत्तर तक नहीं पहुँच पाएँगे क्योंकि जानकारी इस सूत्र को प्रयोग करने के लिए पूरी नहीं है।
तो ऐसी दशा में आप इसकी परिभाषा को उपयोग करते समय औसत वेग निकालने के लिए कुल विस्थापन कुल विस्थापन बटे कुल समय जो लगा उसका प्रयोग भी कर सकते हैं। तो अगर औसत चाल की बात की थी मैंने तो कुल दूरी बटे कुल समय हो गया, और अगर औसत वेग की बात कर रही हूँ मैं तो कुल विस्थापन बटे कुल समय। अब कुल विस्थापन क्या आप बता सकते हैं कि क्या होगा? ये इस ही बिंदु से शुरू हुई और इसी बिंदु पे वापस आई तो कुल विस्थापन हो गया शून्य। और शून्य को आप किसी भी अगर संख्या से भाग करेंगे तो उत्तर शून्य ही होगा। तो इस लड़की उषा का जो औसत वेग है वो शून्य मीटर पर सेकंड ही हुआ। हालाँकि उसने कितनी दूरी तय कर ली, कितनी तैरी वो, परंतु उसकी औसत वेग जो है वो शून्य ही आई। तो ये बात जो है वो बहुत ही जरूरी है और ये प्रश्न जो है वो इस बात को समझने के लिए जरूरी है कि कौन से प्रश्न में दी गई सूचना के अनुसार हमें कौन सा सूत्र उपयोग करना चाहिए। आइए अब हम एक और प्रश्न हल कर लें। और ये प्रश्न भी बहुत ज्यादा ही रोचक लग रहा है। प्रश्न में क्या दिया है? एक सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी एक 200 मीटर लंबे पुल को 50 सेकंड में एक समान वेग से 50 सेकंड में पार करती है। तो यहाँ पे बताया गया है कि एक लंबे पुल को 50 सेकंड में पार करती है एक समान वेग से। इस रेल की गाड़ी की वेग की परिकलना कीजिए या इस रेलगाड़ी का वेग परिकलित कीजिए। तो सबसे पहले आप ये समझिए कि इस रेलगाड़ी ने कितनी दूरी तय करी। तो अगर हम रेलगाड़ी का अंतिम बिंदु ले लें कि रेलगाड़ी जहाँ पे खत्म हो रही है और इसका अंतिम बिंदु ले लें कि ये बिंदु जो है वो कितनी दूरी तय करेगा। तो पहली बात तो ये 100 मीटर यहाँ तक पहुंचेगा, है ना। पहले तो ये 100 मीटर इस दूरी को तय करेगा जो कि रेलगाड़ी की खुद की लंबाई है, और फिर जब वो अंत बिंदु यहाँ तक आ जाएगा तब हम कहेंगे कि इस लंबी रेलगाड़ी ने पूरी की पूरी पुल को पार कर लिया। कहने का आशय ये है कि जब वो यहाँ पे है तब हम नहीं कहेंगे कि इसने पूरा पुल पार कर लिया। जब वो पुल पार करके यहाँ पे आ जाएगी अंतिम बिंदु तब हम कहेंगे कि पूरा पुल पार कर लिया। तो इस संकलन से हमें ये बात समझ में आती है कि कुल दूरी कुल दूरी जो कि रेलगाड़ी ने तय करी वो कितनी हो जाएगी? 100 मीटर उसकी खुद की लंबाई और 200 मीटर पुल की लंबाई यानी कि 300 मीटर। और यहाँ पे लगने वाला जो उसको कुल समय है वो प्रश्न में ही हमें दे दिया गया है, जो कि है 50 सेकेंड। तो अगर हम रेलगाड़ी के वेग की बात करें तो वो कितना हो जाएगा? क्योंकि एक सरल रेखीय यहाँ पे गति हो रही है एक ही दिशा में, तो वेग के लिए जो कुल विस्थापन है वो भी 300 मीटर ही हो गया, कुल समय 50 सेकंड हो गया, तो उत्तर आ जाएगा 6 मीटर प्रति सेकंड। तो इस रेलगाड़ी का वेग 6 मीटर प्रति सेकंड हो गया।